ये सेंटेंसेस रीड करिए अच्छे से और देखिए कि इन जितने भी सेंटेंसेस मैंने यहाँ पे नोट किए कि उनमें क्या डिफरेंस है। ठीक है, मैं तो बताऊंगी ही आपको, बट आप खुद भी नोट करके देखिए। फर्स्ट सेंटेंस है उसने चित्र बनाया। नेक्स्ट, उसने चित्र बनवाया। नेक्स्ट, मैं पत्र लिख रही हूँ। नेक्स्ट है मैं पत्र लिखवा रही हूँ। नेक्स्ट, तुम कपड़े धोओगे। नेक्स्ट है तुम कपड़े धुलवाओगे। होप आपने जो भी डिफरेंस है इनके बीच में वो अभी तक आपने फाइंड आउट कर लिया होगा। तो देखिए इनमें डिफरेंस ये है कि जो भी पहला सेंटेंस है, देखिए यहाँ पे है उसने चित्र बनाया, मीन्स इसमें जो सब्जेक्ट है उसने, वो काम खुद कर रहा है, मीन्स वो डूअर है। डूअर होता है काम को करने वाला, तो काम कौन कर रहा है इसमें, वह है, मीन्स उसने काम, उसने चित्र बनाया, तो काम किसने किया, उसने किया, मीन्स जो सेंटेंस का सब्जेक्ट है वो ही काम कर रहा है। लेकिन नेक्स्ट देखिए उसने चित्र बनवाया। अब उसने चित्र बनाया तो क्या आप मुझे ये बताइए कि यहाँ पे जो बनवाया है ये तो वर्ब है, हम जानते हैं, तो क्या काम उसने खुद किया? नहीं, उसने काम खुद नहीं किया है। इनफैक्ट उसने अब कोई चित्र बनवाया, खुद नहीं बनाया, उसने कोई चित्र बनवाया। ऊपर वाले सेंटेंस में उसने चित्र बनाया, मीन्स वो खुद डूअर है, लेकिन दूसरे सेंटेंस में जो सब्जेक्ट है वो डूअर नहीं है, उसने काम किसी और से करवाया। नेक्स्ट सेंटेंस में मैं पत्र लिख रही हूँ, मीन्स जो सब्जेक्ट है मैं, वो खुद काम कर रही है और वो क्या कर रही है, पत्र लिख रही है। लेकिन सेकंड सेंटेंस में मैं पत्र लिखवा रही हूँ, जो सब्जेक्ट है सेंटेंस का वो काम खुद नहीं कर रहा है, वो काम किसी और से करवा रहा है। ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस में है कि तुम कपड़े धोओगे, मीन्स काम कौन करेगा, जो सेंटेंस का सब्जेक्ट है, तुम काम कर रहे हो या कपड़े धोओगे। नेक्स्ट सेंटेंस है तुमने कप, तुम कपड़े धुलवाओगे, मीन्स तुम खुद काम नहीं करोगे, तुम काम किसी और से करवाओगे। तो वैसे तो ये पास्ट टेंस का सेंटेंस है, ये प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है, ये फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है, बट लेकिन डिफरेंस ये है इसमें कि एक सेंटेंस में डूअर अवेलेबल है लेकिन दूसरे सेंटेंस में डूअर अवेलेबल नहीं है, मीन्स जो सब्जेक्ट है वो काम किसी और से करवा रहा है, राइट। तो बस आज मैं आपको यही बताने वाली हूँ, अगर सेंटेंस में काम कोई और करे, राइट, तो तब हम सेंटेंस को कैसे बनाते हैं। Hello everyone, I am Aarti, I welcome you all to my YouTube channel Aarti English classes. और आज मैं आपको कराने वाली हूँ Causative Verb. Causative Verb वैसे तो फोर होती है, लेकिन आज मैं आपको ओनली टू ही कराऊंगी, Get and Have. ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे हम रूल को फॉर्म करेंगे, कैसे कैसे सेंटेंस हम इसके बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video, let's begin. Causative verb चार होती है, Get and Have, make and cause. लेकिन आज मैं केवल Get and Have का ही यूज़ आपको बताने वाली हूँ कि कहाँ पे हम Get and Have का यूज़ करेंगे। ये तो आपको पता ही चल गया है कि कहाँ पे यूज़ करना है। देखिए, जब सेंटेंस में सब्जेक्ट डूअर ना हो, मीन्स वो अपना काम खुद ना करो जो भी सेंटेंस में किया जा रहा है, तो वहाँ पे हम Causative Verb का यूज़ करते हैं, राइट। तो मैं सेंटेंस बाय सेंटेंस आपको बताते हुए जाऊँगी, पॉजिटिव सेंटेंस में कैसे यूज़ करना है, नेगेटिव में कैसे यूज़ करना है, इंटरोगेटिव में यूज़ कैसे करना है। तो देखिए, पहले हम कर लेते हैं पॉजिटिव सेंटेंस।
राइट। तो ये रूल हो गया है सब्जेक्ट प्लस Get Have. अभी बताऊंगी कैसे हम इसको अप्लाई करेंगे। Subject plus Get Have according to tense. अब देखिए आपको पता ही होगा कि जब भी हम कोई टेंस सेंटेंस बनाते हैं तो उसमें वर्ब जो होती है वो अकॉर्डिंग टू द टेंस लगती है। मीन्स जैसे जैसे टेंस चेंज होता है, अगर सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है, परफेक्ट है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, तो हर टेंस में अलग अलग मेन वर्ब लगती है एंड अलग अलग हेल्पिंग वर्ब लगती है, राइट। यहाँ पे आप हेल्पिंग वर्ब भी ले लीजिए, बिकॉज जरूरी नहीं है कि हमेशा सब्जेक्ट के बाद गेट ही आए, हेल्पिंग वर्ब भी आ सकती है। और हेल्पिंग वर्ब किसकी आएगी? टेंस की, जिस भी सेंटेंस, जिस भी टेंस का सेंटेंस होगा, राइट। ये हेल्पिंग वर्ब मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो आ, सब पहले सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद helping verb of the tense, जो भी टेंस होगा उसी के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। Get according to the tense means अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट है, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगनी है तो मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हम इन दोनों की ही लगाएंगे, ठीक है। अगर पास्ट टेंस है और हमें मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म लगानी है तो मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म भी हम इन्हीं की ही लगाएंगे। अगर हमें आईएनजी लगाना हो तो आईएनजी भी इन्हीं में ही लगेगा। समझ में आ गया? तो मैंने इसलिए यहाँ पे लिखा है अकॉर्डिंग टू टेंस, राइट। उसके बाद हमें लगाना है ऑब्जेक्ट, मीन सेंटेंस में जो भी ऑब्जेक्ट है वो आ जाएगा। उसके बाद सेंटेंस में आने वाली जो वर्ब है उसकी हम थर्ड फॉर्म यूज करेंगे and after that other word, जो भी रिमेनिंग वर्ड्स बचे वो। उसने चित्र बनवाया, राइट। तो ये सेंटेंस हो गया है कि उसने चित्र बनवाया। अभी मैं पॉजिटिव ही बता रही हूँ, नेगेटिव कैसे बनाएंगे वो भी देखेंगे। तो उसने चित्र बनवाया है, देखिए सब्जेक्ट है इसमें उसने, ठीक है, हालांकि वो डूअर नहीं है पर सेंटेंस का सब्जेक्ट यही है। चित्र है ऑब्जेक्ट और मेन वर्ब क्या है, बनवाया। और चित्र बनवाने के लिए हम क्या यूज करते हैं, ड्रॉ यूज करते हैं। तो देखिए अप्लाई कीजिए इस रूल को। सब्जेक्ट, सबसे पहले हम लिखेंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है ही। अब देखिए यहाँ पे उसने कौन है ना हमें नहीं पता, जेंडर क्लियर नहीं है कि ये आ, कोई गर्ल है या फिर कोई बॉय है, तो कुछ भी लगा सकते हो आप। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ही और शी, कुछ भी ले लीजिए। अब आप देखिए पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस, अगर आपको सेंटेंस आते हैं बनाने तो आप देखते ही पहचान जाओगे कि पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। और पास्ट इंडेफिनिट के सेंटेंस की पॉजिटिव का रूल क्या होता है, subject plus main verb second object and then other words, तो वही रूल अप्लाई करेंगे। तो ये हो जाएगा ही प्लस ही और शी। अब गेट को हम अकॉर्डिंग टू द टेंस लेंगे तो मेन वर्ब सेकंड लगेगी, तो इसको हम यूज करेंगे गोट। शी गोट, ऑब्जेक्ट क्या है, पिक्चर, शी गोट पिक्चर। अब ऑब्जेक्ट आ गया, मेन वर्ब क्या है, अब हमने है बनवाया, बनवाया के लिए हम ड्रॉ यूज करते हैं, थर्ड फॉर्म लगाएंगे हम इसकी ड्रोन। अब देखिए इसमें कोई अदर वर्ड्स नहीं है तो इसमें अदर वर्ड का कोई रोल ही नहीं है तो हम नहीं लिखेंगे। तो ये क्या हो गया, सेंटेंस हो गया ही गोट पिक्चर ड्रोन। थोड़ा सा अटपटा लगेगा भी आपको बिकॉज Causative Verb के सेंटेंसेस के लिए हम थोड़ी देर से यूज टू हो पाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया शी या ही गोट पिक्चर ड्रोन, तो उसने चित्र बनवाया। एक और देख लीजिए एग्जाम्पल, मैं अपने बाल कटवाऊंगी। तो देखिए मैं अपने बाल कटवाऊंगी, वो काम खुद नहीं कर रही, वो अपने बाल खुद नहीं काटेगी, वो अपने बाल कटवाएगी। अब फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है, आपको पता होगा अगर फ्यूचर टेंस का सेंटेंस होता है तो सब्जेक्ट के बाद विल शैल लगता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। और यहाँ पे हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किसकी लगानी है, गेट की। यहाँ पे अकॉर्डिंग टू द टेंस हम गेट और हैव को यूज करने वाले हैं, ठीक है। After that object and verb third. तो कैसे बन जाएगा, सब्जेक्ट है इसमें मैं, तो आई हो जाएगा। आई के साथ हम यूज करने वाले हैं shall according to the rule. मैंने यहाँ पे लिखा है helping verb of the tense. तो फ्यूचर इंडेफिनिट का सेंटेंस है तो आई के बाद हमने यूज किया शैल। अब शैल के बाद क्या, गेट, गेट के फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। अब देखिए एक बात और आप याद रखिएगा, आपको क्या करना है, या तो आप गेट यूज कर लीजिए या फिर हैव यूज कर लीजिए, जो आपका मन है, ये ऑप्शनल है। आप हैव का यूज करेंगे तो भी सेंटेंस करेक्ट होगा, आप गेट का यूज करेंगे तो भी सेंटेंस करेक्ट होगा। तो ये हो जाएगा आई शैल गेट, ऑब्जेक्ट क्या है, अपने बाल, तो अपने बाल किसके, मेरे, तो माय हेयर। अब वर्ब क्या है सेंटेंस में, कटवाना, तो कटवाने के लिए हम यूज करते हैं कट। कट की तीनों फॉर्म कट ही होती है। तो ये सेंटेंस हो गया I shall get my hair cut, right, मैं अपने बाल कटवाऊंगी। होप ये समझ में आ गया है आपको। अब चल लेते हैं नेगेटिव रूल पे इसके। अब देखिए नेगेटिव रूल में क्या होगा, नेगेटिव रूल हो जाएगा यही सेम एग्जांपल हम रूल उठा लेते हैं यहाँ से, सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद not, after that get according to the tense, then object, main verb की third form and other words. देखिए नेगेटिव रूल है सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, और हेल्पिंग वर्ब हम लगाएंगे अकॉर्डिंग टू द टेंस, उसके बाद नोट आ जाएगा एंड गेट और have according to the tense. Means अगर हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है तो हम इन्हीं में ही लगाएंगे, आईएनजी लगानी है तो इन्हीं में ही लगाएंगे, थर्ड फॉर्म या सेकंड फॉर्म लगानी है तो हमें इन्हीं की लगानी है। आफ्टर दैट जो ऑब्जेक्ट आएगा हमारे सेंटेंस में उसे यूज़ करेंगे, और जो मेन वर्ब आएगी सेंटेंस में, जो भी सेंटेंस हम बनाएंगे उसमें जो मेन वर्ब आएगी उसकी थर्ड फॉर्म लगाएंगे and after that other words. तो यही एग्जाम्पल ले लेते हैं कि वह चित्र नहीं बनवा रही है। तो देखिए प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है और आपको पता ही होगा कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में हेल्पिंग हेल्पिंग वर्ब आती है इज आर एम और वर्ब की आती है fourth form, means main verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यूज होता है, राइट। तो ये सेंटेंस हो जाएगा she is not getting a picture drawn. तो अकॉर्डिंग टू द रूल पहले सब्जेक्ट आ गया, ये है she, after that helping verb आ जाएगी, शी इज नॉट यूज करेंगे, शी इज नॉट गेट, और गेट में हमें आईएनजी लगानी है तो ये हो जाएगा गेटिंग। अब पिक्चर ऑब्जेक्ट है, drawn. जो भी सेंटेंस में वर्ब आई है वो मैंने आपको बताया है, उसकी हम थर्ड फॉर्म लगाएंगे। तो सेंटेंस हो गया she is not getting a picture drawn. एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि मैं अपने बाल नहीं कटवाऊंगी। मैं हिंदी में नहीं लिख रही, यहाँ पे मैं इसी सेंटेंस को ले लेती हूँ, मैं अपने बाल नहीं कटवाऊंगी। फ्यूचर का ही सेंटेंस है तो ये हो जाएगा I shall not get my hair cut, right. तो ये सेंटेंस हो गया I shall not get my hair cut. आपको पता होगा फ्यूचर इंडेफिनिट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज होता है, इसलिए हमने यहाँ पे गेट की फर्स्ट फॉर्म ही लगाई है। और हेल्पिंग वर्ब आपको पता ही है, हम लगाते हैं शैल या will, right. तो इतना होप आपको समझ में आ गया होगा। देखिए ट्रांसलेशन करना मस्ट है Causative Verb को सीखने के लिए, क्योंकि हमें इसमें according to the tense helping verb भी लगानी होती है and according to the tense ही हमें मेन वर्ब भी लगानी होती है, राइट। और जो सेंटेंस में मेन वर्ब आई है तो वो तो हम उसकी थर्ड फॉर्म तो लगाएंगे ही लगाएंगे। होप इतना आपको समझ में आ गया है। तो चलिए इसके इंटरोगेटिव रूल मैं आपको करा देती हूँ, क्योंकि इंटरोगेटिव टू टाइप्स के होते हैं, जैसे कि मैंने ट्रांसलेशन बत-, अ, सिखाते वक्त भी आपको बताया था, लेकिन फिर भी मैं एक्सप्लेन कर दूंगी। पहले दे, तो देख लेते हैं इंटरोगेटिव सेंटेंसेस। देखिए रूल है हेल्पिंग वर्ब, मैंने यहाँ पे helping verb of the tense नहीं लिखी, ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपको हेल्पिंग वर्ब उसी टेंस की लगानी है, राइट। तो सबसे पहले आ जाएगा हेल्पिंग वर्ब, आफ्टर दैट आ जाएगा सब्जेक्ट, उसके बाद get and have according to the tense, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा, after that main verb third जो भी सेंटेंस में आएगी verb, and after that other words अगर सेंटेंस में है तो कोई, ठीक है। ये एग्जाम्पल ले लेते हैं, क्या तुम एक चित्र बनवाओगे? सेंटेंस हो गया क्या तुम एक चित्र बनवाओगे। फ्यूचर का हो गया, आपको पता ही है फ्यूचर में विल शैल का यूज करेंगे, तुम हमारा सब्जेक्ट है तो विल का यूज करेंगे। तो स्टार्टिंग में यूज हो जाएगा विल, पूरा सेंटेंस हो जाएगा विल यू. हेल्पिंग वर्ब क्या हुआ, विल हो गया। आप सब्जेक्ट क्या है, यू है। आफ्टर दैट गेट, हैव भी लगा सकते हो, राइट। चलो हैव से बना देती हूँ मैं एक sentence, will you have, after that a picture drawn. Get से भी बना सकते हैं, जैसे will you get a picture drawn. Choice आपकी है, आप जो मन करे वो आप लगा सकते हो। वैसे मैं ज़्यादातर मैं यूज टू हूँ गेट को यूज करने की, तो आपको भी जो ठीक लगे, जिसमें आपको लगे कि आप कंफर्टेबल हो, वो आपको ईजिली लर्न हो जाए, वो आप यूज कर लीजिएगा, राइट। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, आ, क्या पास्ट का ले लेते हैं, क्या उसने मकान बनवाया। ये सेंटेंस हो गया है पास्ट टेंस का, राइट। क्या उसने मकान बनवाया। और पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, आपको पता ही चल गया होगा। और पास्ट इंडेफिनिट का इंटरोगेटिव फर्स्ट का रूल क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब होती है डिड. डिड को स्टार्टिंग में यूज करेंगे, आफ्टर दैट सब्जेक्ट आता है, फिर, फिर मेन वर्ब फर्स्ट आती है, ऑब्जेक्ट आता है, अदर वर्ड्स आते हैं। तो यहाँ पे हम डिड को स्टार्टिंग में लगाएंगे तो हमारा सेंटेंस बन जाएगा डिड. अब उसने का देखिए, उसने है ना, पता नहीं शी है या ही है, तो कुछ भी आप यूज कर सकते हैं। तो हो जाएगा डिड शी, राइट। अब गेट आप लगा लीजिए, did she get a house. तो यहाँ पे हम एक मकान, यहाँ पे एक नहीं है लेकिन हम आ ही लगाएंगे इसके साथ में, did she get a house built.
तो सेंटेंस हो गया did she get a house built. हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं did she have a house built, right. तो ऐसे भी हम इसको यूज कर सकते हैं। अब, अ, इंटरोगेटिव सेकंड ले लेते हैं। इंटरोगेटिव सेकंड में सेम रूल यही होने वाला है, बस इससे पहले हम लगाने वाले हैं क्वेश्चन वर्ड्स। तो रूल देखिए पहले, तो ये रूल देखिए इंटरोगेटिव सेकंड का। सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड्स आ जाएंगे, आफ्टर दैट हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, आफ्टर दैट गेट, आपको पता ही है क्या अकॉर्डिंग टू द टेंस आएगा, ऑब्जेक्ट, वर्ब की थर्ड फॉर्म, जो भी सेंटेंस में वर्ब दी गई उसकी थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे, एंड अदर वर्ड्स। ठीक है, शॉर्ट में मैंने लिखे हैं क्योंकि अच्छे से मैं पहले एक्सप्लेन आपको कर चुकी हूँ। एग्जाम्पल देखिए, वह घर कब बनवाएगी, तो फ्यूचर सेंटेंस है, तो फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है ये, तो अप्लाई कर देते हैं। देखिए अकॉर्डिंग टू द रूल सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड क्या है, कब, राइट, कब यहाँ पे यूज हुआ है, तो कब को हम लिखते हैं when, when future का है तो विल आ जाएगा according to the rule, helping verb आ गई, आफ्टर दैट सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमने गेट की फर्स्ट फॉर्म लगाई है, आ हाउस ऑब्जेक्ट हो गया एंड देन बिल्ट। तो ये सेंटेंस हो गया है when will she get a house built, वह घर कब बनवाएगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, तुम पत्र क्यों लिखवा रहे थे, ये पास्ट का सेंटेंस ले लिया है, तुम पत्र कब लिखवा रहे थे। तो जिन स्टूडेंट्स को आता है पास्ट टेंस का रूल, पास्ट कंटिन्यूअस का, तो आपको पता ही होगा कि हेल्पिंग वर्ब वॉज वर यूज करते हैं एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं, मीन्स वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगाते हैं, तो वही अप्लाई कर देते हैं यहाँ पे रूल। तो इंटरोगेटिव वर्ड है इसमें क्यों, क्यों को हमने स्टार्टिंग में यूज कर लिया why, after that were, because subject हमारा यू है तो हम वर यूज करेंगे। वाई वर यू, अब गेट की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगानी थी हम लोगों को, तो ये हो गया गेटिंग, अ लेटर ऑब्जेक्ट है एंड देन वर्ब आ गई written. When were you getting a letter written. Hope ये सारा समझ में आ गया होगा आपको। तो मैंने आपको पॉजिटिव भी रूल करा दिया है, नेगेटिव भी रूल करा दिया है और दोनों टाइप्स के इंटरोगेटिव भी मैंने आपको करा दिया। होप सारा समझ में आया होगा ये आपको। देखिए Causative Verbs जब हम स्टार्टिंग में सीखते हैं तो थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है हम लोगों को, क्योंकि हमें अब अलग से, अभी तक तो हमने ऐसे सेंटेंसेस सीखे हैं जिनमें हम सेंटेंस में आने वाली वर्ब की ही फॉर्म यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें जो सेंटेंस में वर्ब आई है उसे भी यूज़ करना है एंड उसके अलावा हमें हैज़ एंड गेट को, हैव एंड गेट को भी यूज़ करना है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है स्टार्टिंग में, लेकिन अगर आप इसकी प्रैक्टिस करोगे तो, तो ईजिली आपके माइंड में सेट हो जाएगा और जब भी आप इस टाइप के सेंटेंसेस बोलना चाहोगे, लिखना चाहोगे, आप इजीली कर पाओगे। तो ट्रांसलेशन मस्ट है, वो आप सीख लीजिएगा। होप ये सारा समझ में आ गया है। तो दो Causative Verbs हमने कवर कर लिए इस वीडियो में, गेट एंड हैव। अभी दो Causative Verbs और बची है, मेक एंड कोज, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी, क्योंकि अगर मैं इसी में एक्सपेंड करती तो काफ़ी लेंदी हो जाएगी वीडियो, वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.